हेलो दोस्तो आज का हमारा टॉपिक है पेनिसिलीन पेनिसिलीन एक बड़ा और बहुत इंपोर्टन टॉपिक है फार्मेकलोजी में हम इसे तीन से चार पार्ट में डिवाइट करकर पढ़ेंगे आज हम पेनिसिलीन के बेसिक इंट्रोड़क्शन के बारे में पढ़ेंगे हम इस वीडियो में तीन टॉपिक कवर करेंगे उससे पहले मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दो को आप अंट्स आसका के बारे मारे में पारे में बॉटकिंट के आपनापना इस मेरे में अ हम इस आप बिए पीपेंट गून के आपना छिएक्टोर बाने लिए셔서 इसंग इस्टिरी नालीडीर ची फिर ए्ट वर्ड वार्ड लुग्मेंट पे इसोच्टेश कर दो किस बादी नाजने विह प्रेदाब दूने विहां, विह लाजने पॉर्ट टोल दूने अथे ग्रेदाब कि विझेए लेस्टा इस ट्डाफ ऑ्सारब लेक्डिश बीद ले अब हम देखेंगे हमारा दूसरा टॉपिक वाट इस पेनिसिलीन जैसा कि आप लोग को पता है पेनिसिलीन एक एंटिबायोटिक है वह एक नेरो स्पेक्ट्रम एंटिबायोटिक है और ग्राम पॉजिटिव बैक्टेरियास के अगेंस्ट बहुत ही सिग्निफिकंटली पेनिसिलीन is a narrow spectrum antibiotic. जैसके अएक्ट्रम आप पॉजिटिव बैक्टेरियास और लृटिव बैक्टेरियास का लिटविट गाने भीकटेरियास प्रिक्रिक परी बैक्टिवनीश है। रहा जाता है क्योंकि उसके structure में बीटा लेक्टम रिंग present होता है। जैसे कि आप figure में देख रहे हैं, red color का जो portion है, penicillin के structure में बीटा लेक्टम रिंग है। The drug containing बीटा लेक्टम रिंग in their structure belongs to the group of beta-lactam antibiotics, that is penicillin, cephalosporin, carbopenemil. आज का हमारा last topic है, requirement of penicillin. इसमें हम जानेंगे कि कितना amount of penicillin हमारे लिए required है और उसे prepare कैसे किया जाता है। 1 unit of crystalline penicillin is equal to 0.6 micrograms of standard preparation. So, 1 million unit is equal to 0.6 gram, that is 600 mg. It is the required amount of penicillin. It should be prepared before it is required to use. It is available in the powder form. So, before it is used, it should be diluted. It should be administered immediately or after few hours if kept under low temperature. Dilute करने के बाद, उसे तुरंत ही administer कर लेना चाहिए, या फिर कुछ देर बाद अगर low temperature में रखा गया हो तो. हमारा अगला topic रहेंगा mechanism of action of penicillin जो हम next video में cover करेंगे. उससे पहले मैं आप लोग से request करूँगा कि आप इस video को like करें और मेरे channel को subscribe करें. करेंगे इस दोपरा करेंगे जो हम दूपरा थे जो हम ढईगे एकार को आप्साद़ का रहा हो. कि वाल्वार भावर जो भावरुआगा थे घ्र जला करेंगे वाल्यांस.